यूपे के रामपूर में आज वीर खालसा सेवा समीति की और से रक्तदान शीविर लगाया गया जिसमें 101 युवाओं ने रक्तदान किया कारेक्रम में मुख्य अतिथी के तोर पर पहुँचे रेडियो खेतान के डिरेक्टर केपी सिंग ने शीविर का शुभारम किया रामपूर जीली का यह पहला रक्तदान शीविर है जो रेलवे स्टेशन के सामने गुर्दवारी में हर वर्ष लगाया जाता है इस मौके पर केपी सिंग ने संभोजित करते हुए कहा कि रक्तदान महादान है इससे किसी की भी जान बचाई जा सकती है हमें रक्तदान आवश चीज है जो सभी धर्मों को चोड़ कर रखता है समीती द्वारा जाग रुपता अभियान के तहट तहसीलों वो ब्लोकों में समय समय पर रग्दान शीविर लगाये जा रहे हैं और लोगों को जाग रुख किया जा रहा है इस मौके पर वीर खालसा सेवा समीती की पूरी क्रम में आज ब्लड डॉनेशन कैम किया है जो उन्होंने एक उदेश बनाया है 101 लोगों का जो शायद रामपूर में पहली बार होगा और इनकी युवा शक्ति और इनकी प्रिश्रम और उसको देखते हुए इनका डेडिकेशन समाज के परती मेरी तरफ से वीर खालसा समी बहुत बहुत बढ़ाई आप लोग समाज सेवा के काम में जुड़े हो आज ये ब्लड डॉनेशन सबसे अच्छा काम है इस कैम में कितने लोग उन्होंने ब्लड डॉनेशन के आगे अभी 101 का आज का संकल्प है 101 ये पूरा करके रहेंगे अभी तक करीब 40 लोग कर चुके हैं और मुझे लगता अगले 2-3 नंटे में इनके पास में ब्लड डॉनर्स काफी आए हैं दूर दूर से आए हैं 101 का आकना ये पूरा करें लोगों को संधेश भाईचारा सबसे बड़ा संधेश है समाज सेवा सबसे बड़ा संधेश है आपस में लोग जुड़के रहें क दूसरे के काम आए हैं शिरीगुरु तेख बहादर सहीब जी के शहीदी पर्व को समर्दिन हर साल की तरह इस बार भी रख्दाम का शिविर लगाया गया है जिसमें जिले भर से लोग आकर सभी समधाई के लोग बढ़ चड़ का रिस्सा लिया है और 101 लोग ब्लेट डॉन पहले होती थी लेकिन जब से हम लोगों ने कैम लगाने शुरू किये हैं हमारी सफता द्वारा ऐसी ऐसी जगह पे रख्दान शिविर लगाया गया है जहां रामपूर के त्यास में अब तक नहीं लगे हैं चाहे वो मिलक खानम हो पटवाई हो शाबाद हो कैमरी हो मिलक हो सवार हो विलासपूर हो सभी जगह पे खालसा सेवा समिती द्वारा रख्दान शिविर लगाई जा चुक है है उसी के तैत रामपूर में भी आज एक भी शाल रख्दान शिविर लगाया गया है जिसमें बड़ी संकिया में मैलाओ ने पुर्चों ने युवा लड़कों बढ़ चण का रिस्ता लिया है और रक्तदान कर रहे हैं चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद